Hello friends, आप सभी का मेरे YouTube channel Radhika food blogs में बहुत बहुत स्वागत है। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और आज मैं बनाने जा रही हूँ सूरन के कोफ्ते की सब्ज़ी, और इसको कुछ लोग जिमीकंद भी बोलते हैं और इसको औल भी बोला जाता है। तो आज मैं इसी के कोफ्ते बनाऊंगी और बहुत टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी। तो सूरन के कोफ्ते बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है यहाँ पर तेल, और तेल को अच्छे से हाथों में फैला लेंगे। और उसके बाद हमने लिया है यहाँ पे एक पॉलीथीन, और पॉलीथीन से हाथों को कवर कर लेंगे अच्छे से, क्योंकि सूरन को काटते वक्त थोड़ी सी सावधानी की ज़रूरत पड़ती है हमें। और जिस तरीके से अभी हम काट रहे हैं तो उस तरीके से बहुत आसानी से सूरन के छिलके निकल जाते हैं। तो इसी तरीके से हम सारे छिलके को निकाल लेंगे। और इधर हमने सूरन के छिलके को निकाल लिया है और अच्छे से धो लिया है 2-3 पानी से, और इसको अच्छे से बड़े बड़े टुकड़ों में हमने काट लिया है। और उसके बाद हमने कुकर में पानी डाल दिया है। इतना पानी डाला है कि जितना कि सूरन उसमें डूब जाए। और उसके बाद हमने यहाँ पे नमक डाल के कुकर का ढक्कन बंद कर दिया है और इसको 2 सीटी लगने तक मैं इसको छोड़ दूंगी गैस के ऊपर उबलने के लिए। और इधर अब हम सब्जी बनाने के लिए तैयारी करेंगे। तो हमने यहाँ पे लिया है प्याज, और प्याज को हम टुकड़ों में काट लेते हैं। और उसके बाद अब हम टमाटर काट लेंगे। और इधर हमने लिया है मिर्च, अदरक और लहसुन, और थोड़ा सा हमने साबुत काली मिर्च लिया है, साबुत जीरा लिया है। और इन सभी को सिलबट्टे में हम अच्छे से पीस लेंगे। और थोड़ा सा हमने यहाँ पे लिया है कटा हुआ प्याज। तो आप देख सकते हैं इधर हमने सारे मसालों का पेस्ट बना लिया है। अब इसको एक प्लेट में उठा के रख लेंगे।
और उसके बाद हमने यहाँ पे जो टमाटर काटे थे उसको भी सिलबट्टे में हम पीस लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। और अब हमने टमाटर का भी पेस्ट बना लिया है, इसको एक प्लेट में उठा के हम रख लेते हैं। और इधर सूरन भी उबल चुके हैं, तो सूरन को भी हम निकाल के और उसमें अगर थोड़ा सा ही पानी बचा रहेगा तो उसको हम छान लेंगे। और इसको एक थाली में अब हम रख लेते हैं। और उसके बाद एक कटोरी की सहायता से इसको हम मैश कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे अच्छे से सूरन को मैश कर लिया है। उसके बाद हमने थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है, मिर्च पाउडर डाला है, धनिया पाउडर डाला है और उसके बाद 3 चम्मच हमने यहाँ पे बेसन लिया है। और इसके बाद सभी को अच्छे से मिला लेंगे। और हाथों में हमने थोड़ा सा तेल लगा लिया है। उसके बाद हम चाहे जैसा भी कोफ्ते का शेप रख सकते हैं। तो इसी तरीके से हमने सारे कोफ्ते को बना लिया है। तो सारे कोफ्ते को बनाने के बाद हमने यहाँ पे कढ़ाई में तेल लिया है और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाए उसके बाद हम कढ़ाई में उतना कोफ्ते डाल देंगे जितने इस तेल में आ जाएंगे। तो हमने कढ़ाई में कोफ्ते डाल दिया है और इसको अच्छे से पलट पलट के सभी तरफ से कोफ्ते को हम तल लेंगे। और इधर हमने कोफ्ते को अच्छे से तल लिया है ब्राउन होने तक, और बहुत अच्छा सा कलर आया है कोफ्ते का, आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके से हमने जितने भी कोफ्ते बना के रखे हुए थे सभी को तल लेंगे।
उसके बाद उसी तेल में, बचे हुए तेल में हमने यहाँ पे डाल दिया है सरसों और उसके बाद प्याज हम डालेंगे और प्याज को थोड़ा सा सुनहरा होने तक भून लेते हैं। प्याज जब भून जाए उसके बाद हमने सिलबट्टे में जो पेस्ट तैयार किया था, जैसे कि टमाटर का पेस्ट और मसाले जो पिसे हुए थे, सभी को इसमें हम डाल देंगे। उसके बाद हमने यहाँ पे लिया है स्वाद अनुसार नमक, और नमक हम उतना ही डालेंगे जितना हमें ग्रेवी में चाहिए, क्योंकि हमने सूरन को उबालने समय भी नमक डाला हुआ है, इस वजह से ठीक से ध्यान से नमक डालेंगे। और यहाँ पे सूखे मसाले में हमने लिया है थोड़ा सा धनिया पाउडर और उसके बाद हल्दी पाउडर और मिर्च पाउडर वगैरह भी अभी हम नहीं ऐड करेंगे, क्योंकि जब हमने सिलबट्टे में पीस लिया है मिर्च, इस वजह से मिर्च पाउडर हमने नहीं डाला है, नहीं तो सब्ज़ी बहुत ज़्यादा तीखी हो जाएगी। और इस मसाले को अच्छे से हम भून लेंगे। और इधर आप देख सकते हैं मसाले और तेल अलग हो चुके हैं, यानी कि मसाला भून गया है। और उसके बाद हम यहाँ पे पानी ऐड करेंगे। पानी जितना हमें ग्रेवी चाहिए उससे हल्का सा ज़्यादा इसमें डालेंगे, क्योंकि कोफ्ते पानी सोख लेते हैं, इस वजह से।
तो अभी मैंने सब्जी में पानी डाल दिया है और जब तक ये अच्छे से उबल ना जाए, एकदम बहुत अच्छे से इसको उबालना है। और जब ये उबल जाए, कम से कम हमें इसे 10 से 15 मिनट तक इसको हम उबाल लेंगे अच्छे से। उसके बाद जो हमने सूरन के जो हमने कोफ्ते बनाए थे वो इसमें हम डाल देंगे और ये सब्जी बनके बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगी।
तो इधर आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ग्रेवी में उबाल आ चुका है। और इसके बाद हम सभी कोफ्ते को ग्रेवी में डाल देंगे। और कोफ्ते डालने के बाद इसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। और अभी हम डाल देंगे गरम मसाला। और गरम मसाला डालने के बाद हम इसको 1 मिनट के लिए सिर्फ ढक देंगे। और उसके बाद हम देखेंगे।
तो इधर आप देख सकते हैं 1 मिनट तक हमने ढक दिया था सब्जी को और ये सब्जी बिल्कुल बनके तैयार हो गई है। और ये कोफ्ते बहुत सॉफ्ट बनी थी, बहुत ही टेस्टी बनी थी। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बस इसको ज़्यादा उबालना बिल्कुल भी नहीं है। और ये अंदर से कोफ्ते बहुत ही खिले खिले से हैं, बहुत ही नरम और बहुत ही मुलायम थे। और अगर आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर कर सकते हैं। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।